नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar Incredible I A S Academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है बहुत ही स्पेशल है और ये वीडियो आप लोगों की डिमांड पे ही लाता हूं कि छियासठ bpsc प्रीलिम्स का एग्जाम होने वाला है, इसमें एक सौ दस नंबर कैसे लाया जा सके। और लाना बड़ा आसान है, बस कोई बताने वाला नहीं है, कोई गाइडलाइन करने वाला नहीं है, वरना एक सौ दस लाना कोई बड़ी मुश्किल की बात नहीं है। हाँ, सुनने में थोड़ा सा अजीब लगेगा क्योंकि आज तक जो है अस्सी नब्बे तो क्रॉस नहीं कर पाए, तो थोड़ा सा तो लगेगा ही अनबिलीवेबल। ऐसा नहीं है कि नहीं लगेगा, जरूर लगेगा। और जितनी बातें मैं बोलूंगा कुछ ऐसी बातें होंगी जो आपको बिलीव होगा और कुछ ऐसी बातें होंगी जिस पे आप बिलीव कर ही नहीं सकते हैं। लेकिन एक बात दोस्तों याद रखिएगा कि जिस महासंग्राम में आप कूद चुके हैं ना, यहां पे अपना बिलीफ सिस्टम इतना स्ट्रांग रखना है कि अपनी जिंदगी से भी ज्यादा विश्वास अपने बिलीफ सिस्टम पे करना होगा, तभी जाके इस संग्राम में आपका विजय होगा। अदरवाइज इस तरीके से एज और अटेम्प्ट खत्म हो जाएगा कि आपको लौट के घर जाना पड़ेगा। अगर चाहते हैं कि ऐसा दिन हमारी जिंदगी में आए तो बिलीफ सिस्टम मत कीजिए। जो मैं बोलता हूं आपका ऐसा नहीं हो सकता, तुम पास किए हो, ये किए हो, वो किए हो, हजारों सवाल उठेंगे आज। लेकिन अन सारे सवालों को, आपके जवाब को रोक के अपने ऊपर बिलीव करना होगा, क्योंकि पास आपको करना है, मुझे नहीं करना। मुझे जो करना मैंने कर लिया, अब आपकी बारी है। इससे पहले दोस्तों जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होगा, आप किसी न किसी कोचिंग की तरफ दीवानगी पैदा कीजिएगा। तो ऐसे कंडीशन में आपके पास में एक बेस्ट ऑप्शन है sure success civil services classes, जहां पे bpsc के बदलते पैटर्न के अनुसार से यहां पे तैयारी करवाई जाती है। इसी का नतीजा है कि इस बार भी sixty fifth BPSC prelims में तीस प्लस स्टूडेंट का रिजल्ट आया और अब बचा मेंस का। तो मेंस में भगवान की दुआ, आप लोगों का आशीर्वाद और हमारी मेहनत से फिर से अच्छा रिजल्ट जरूर देंगे। साथ साथ में प्रीलिम्स हो या मेंस हो, दोनों में ग्रुप डिस्कशन की क्लास होती है, जिससे कि आपको इंटरव्यू से बाहर ना निकलना पड़े। डेली क्लास होती है, पर डे टेस्ट होता है, वीकली टेस्ट होता है और सबसे बड़ी बात कि सबसे कम फीस में bpsc के बदलते पैटर्न के अनुसार से यहां पे तैयारी करवाई जाती है। और अधिक जानकारी चाहिए तो नीचे का जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है nine double three four seven one zero one four eight पे कभी भी किसी भी टाइम में आप कॉन्टेक्ट करके आगे की जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब जो है चर्चा शुरू करते हैं। देखिए, sixty fifth BPSC prelims का एग्जाम में एक सौ दस मार्क्स लाना है तो इम्पॉसिबल, ऐसा नहीं कर सकता हूं कि पॉसिबल है, लेकिन जो आप मानिएगा वही आपका कल आने वाला है। अगर आज मानते हैं कि यह नहीं संभव है तो सच में आपके लिए नहीं संभव है, और अगर आज आप मानते हैं कि एक सौ दस लाना तो बच्चों का खेल है जी, तो सच में आपके लिए बच्चों का खेल है। और आप एक सौ दस लाख लाइएगा, एक सौ बीस लोगों का आ रहा है, एक सौ तीस लोगों को आ रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं आ रहा। अगर एक भी इंसान का आता है तो आप भी उतना मेरिट है आपके अंदर, उतनी एनर्जी है आपके अंदर कि आप भी एक सौ बीस ला सकते हैं। अब लाते क्यों नहीं है वो आपकी प्रॉब्लम है। जैसे ही मैं आपको बोलता हूं कि एस डी एम बनना बच्चों का खेल है, आपको क्या लगता है सर ऐसा कैसे हो सकता है? आज तक तो लोग कहे कि एस डी एम बनना, डी एम बनना बहुत बड़ी बात है। अरे बहुत बड़ी बात उनके लिए है जो कभी नहीं कर पाए, जब कभी क्वालिफाई नहीं कर पाए, उनके लिए है।
लेकिन सच बताता हूं, दिल से बताता हूं, इस एग्जाम को पास करना और एस एस सी के एग्जाम को पास करना, एस एस सी के एग्जाम को पास करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है, लेकिन इस एग्जाम को पास करना सच में आसान है। कैसे है तो ये तो बहुत बड़ा विस्तृत मुद्दा है चर्चा करना, लेकिन वहां नहीं चर्चा करते हैं। आते हैं कि एक सौ दस मार्क्स कैसे लाए। बहुत दिन हो गए हैं, किन्हीं का दो साल हो गया, किन्हीं का तीन साल हो गया, किन्हीं का चार साल हो गया, किन्हीं का तो पंचवर्षीय योजना हो रहा। ऐसे कंडीशन में आपका रिजल्ट रुका हुआ। मैं ताने नहीं मार रहा हूं, कभी ये मत समझना मुझे कि मैं आपको ताने दे रहा हूं, नहीं, मैं ये बस जगाने की कोशिश करता हूं कि अपनी आत्मा को एक बार जगाओ। अगर एक बार का आपने जगा दिया तो सच में मिरेकल हो जाएगा। कभी यहां पे कुछ बताने से पहले एक एग्जाम्पल आपके सामने सेट करना चाहता हूं, जिससे कि आपके अंदर पूरी तरीके से एनर्जी आ जाएगी, पूरी तरीके से। कभी यकीन करो, क्रिकेट से लेके चलते हैं। क्रिकेट में अगर सहवाग मेरा बेस्ट प्लेयर है, आप लोगों का भी होगा बेस्ट प्लेयर। सहवाग अगर एक बॉल में कुछ नहीं मारता है तो थोड़ा देर के लिए दर्शक शांत रहता है। दूसरी बॉल खे, खेला गया, दूसरी बॉल में भी बीट कर गया, कुछ नहीं मारा, तब भी दर्शक शांत रहते हैं। तीसरी बॉल पे दिया गया, तीसरी बॉल में भी अगर कुछ नहीं मारा तब दर्शक का गुस्सा धीरे धीरे जो है मोशन में आना शुरू हो जाता। चौथी बॉल दिया और चौथी बॉल में अगर सहवाग नहीं मारता है तो फिर जो दर्शक बैठे होते हैं इस तरीके से इंटरनेशनल और नेशनल गालियां उस पर फेंकते हैं, टमाटर फेंकते हैं, पता ना ना जाने क्या क्या भद्दी भद्दियां बातें उस पर कसते हैं। और जैसे ही पांचवी बॉल पे सहवाग उस बॉल को बाउंड्री लाइन के पार करके सिक्स मारता है तो ये पांचों गेंद की कसर को पूरी कर देता है। पांचों गेंद की कोई याद नहीं रखता है कि चौथे गेंद में मारा यानी तीसरे गेंद में, बस ये याद रखता है कि पांचवी बॉल में सहवाग ने सिक्स मारा और वो पूरी की पूरी कसर को समाप्त करता है। वैसे ही आपकी जिंदगी के पे है, अगर दो साल तीन साल से आप कंपीट नहीं किए तो कोई बात नहीं है। अगर इस बार छियासठ bpsc प्रीलिम्स में आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो तीन साल का कसर जो है ये पूरी तरीके से ढक देगा। आपके पास में एक वक्त है, अगर ये वक्त आपके हाथों से निकल गया और ये लम्हा आपके हाथों से निकल गया, छियासठ bpsc प्रीलिम्स हाथों से निकल गया, तो जिंदगी में कभी भी लौट के ऐसा वक्त आपकी जिंदगी में नहीं आने वाला, क्योंकि आने वाला वक्त में बहुत कुछ बदलाव होने वाला, ऑप्शनल चेंज होने वाला, सीसेट आने वाला, तो और ही मुश्किल बढ़ती जाएगी। साथ साथ में जो है comptition में और सारे स्टूडेंट आना शुरू कर देंगे, तब मुश्किल बढ़ती जाएंगी, और सारे बच्चे जो हैं इसमें एंट्री लेना शुरू कर देंगे, इधर उधर के लोग भी, तो फिर comptition बढ़ना शुरू हो जाएगा। अगर इस बार नहीं पास किए तो अगली बार क्या गारंटी है कि आप पास कीजिएगा। ऐसे हजार बातें हैं, इस बात को थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा। अब आते हैं कि एक सौ दस मार्क्स लाना है। अब देखिए, आप सब कुछ पढ़ने के चक्कर में रहते हैं, यही वजह होता है कि आप जो है कट ऑफ सत्तानवे देता है, छियानवे तक नहीं पहुंच पाते आप, नब्बे नहीं पहुंच पाते आप। क्यों नहीं पहुंच पाते? कभी सोचे जिंदगी को रोक के, आखिर कहां गलती रही? आप गलती कहां पे खुद सोचते हैं? लगता है थोड़ा सा और पढ़ लेते, लगता है लक्ष्मीकांत की भी बुक अगर पॉलिटी पढ़ लेते ना तो अच्छा लगता, ज्योग्राफी में माजिद हुसैन की बुक पढ़ लेते ना तो शायद ज्योग्राफी का एक दो क्वेश्चन सही हो जाता, करंट में जो है ना दृष्टि का भी पढ़ लेते, इसका भी पढ़ लेते, विजन का पढ़ लेते, ये कर लेते, वो कर लेते, हजारों ऐसी बात आती है। लेकिन जो रूट्स की बात है जिसकी वजह से आप अनसक्सेस कर गए, वो बात आपके दिमाग में नहीं आती है। बड़ी मजेदार बात है, नहीं आती है।
वो कभी लौट के नहीं आएगी। और फिर से वही इतिहास आप दोहरा दीजिएगा, इतिहास बदलेगा ही नहीं आपका। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आप पढ़ क्या रहे हैं, सबसे ज्यादा समय किस पे दे रहे हैं, कौन सा सेक्शन है जहां से आयोग सबसे ज्यादा क्वेश्चन हर बार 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 पूछता है, क्या वो सेक्शन आपका स्ट्रांग है? कभी पूछे हैं? अगर वहां पे अगर देखिएगा तो सबसे पहला सेक्शन जो आता है वो आता है हिस्ट्री, दूसरा सेक्शन जो आता है वो करंट अफेयर आता है सी ए, तीसरा एक सेक्शन जो आता है साइंस आता है, जनरल साइंस जनरल साइंस, और चौथा सेक्शन जो आता है वो आता है बिहार स्पेशल। अगर इस चार सेक्शन को आपने पकड़ लिया, ध्यान रखिएगा, history, current affair, science, Bihar G K और बिहार करंट, ये दोनों इंक्लूड रहता है। अगर इस चार पेपर को आपने अच्छे तरीके से गहनता से अध्ययन कर लिया तो सिलेक्शन तो आपका बैठा हुआ जी। कौन दुनिया में जो आपको बाहर निकाल दे? को किसी की औकात है जो आपको बाहर निकाल दे प्रीलिम्स में? लेकिन आप अपनी बुद्धि से, यानी कि अति बुद्धि की वजह से बाहर निकलते हैं, या फिर कोई आपको गाइडलाइन करने वाला नहीं होता जिसकी वजह से आप बाहर निकल जाते हैं, और कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। हिस्ट्री में तीस नंबर का पूछा जाता क्वेश्चन, कम से कम तीस नंबर में, और हिस्ट्री में भी अगर तीस नंबर का पूछता तो हिस्ट्री तीन पार्ट्स में है। समझने की कोशिश कीजिए, हमारी हर बात को अंदर जाने दीजिए। मिडेवल है, एंशिएंट है और मॉडर्न है। अगर इसमें मॉडर्न पे ज्यादा ध्यान दिया जाए तो सार्थक होगा, इस दोनों को अभी साइड में रखा जाए। ध्यान रखिएगा, इधर से मॉडर्न को इस तरीके से अध्ययन कर लीजिए कि मॉडर्न से कोई भी क्वेश्चन आए, दुनिया में किसी का भी गलती हो जाए, आपका गलती नहीं होना चाहिए। तो फिर एंशिएंट और मिडिवल पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, वहां समय बर्बाद करना समझिए बेकार काम है, क्योंकि हमें किसी भी हालत में प्रीलिम्स क्वालिफाई करना बेहद जरूरी है। अब दूसरी आती है कि करंट, करंट वाला सेक्शन को पकड़ लीजिए। करंट या तो घटना चक्र एक साल का था उसको पकड़ लीजिए, या फिर परीक्षा मंथन का था, दोनों में से एक को पकड़िए और चाट जाइए उसको। एक साल का करंट अफेयर एकदम चाट जाइए, जैसे चाट सकते हैं, जिस तरीके से निगल सकते हैं निगल लीजिए, क्योंकि एग्जाम में आपको उगलना होगा और सही तरीके से उगलना होगा, कंफ्यूजन के साथ में नहीं। तो इसलिए जितना हो सके उसको एक साल का निगल लीजिए, उससे ज्यादा आपको करने की कोई भी जरूरत नहीं है। आते हैं साइंस वाला सेक्शन में। साइंस वाला सेक्शन में बायो वाला सेक्शन जो है सबसे ज्यादा ध्यान देना, बायो और फिजिक्स, इस दोनों को ज्यादा कंसंट्रेशन करना, क्योंकि यहां पे अल्टरनेट होता है, कभी बायो में ज्यादा क्वेश्चन पूछता, कभी फिजिक्स में, कभी बायो में, कभी फिजिक्स में। तो ध्यान रखना, पिछली बार जो है बायो से ज्यादा क्वेश्चन था, तो इस बार चांस है कि फिजिक्स में ज्यादा क्वेश्चन आने की संभावना है। तो ध्यान रखिएगा, बायो और फिजिक्स को अच्छे तरीके से लेकर चलिएगा, केमिस्ट्री छोड़ भी दीजिएगा तो कोई जरूरत नहीं है। आते हैं बिहार जीके में। बिहार जीके में जो है आपका कम से कम यहां से पच्चीस से बीस से पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाएगा बिहार जीके से, और बिहार करंट से वही पांच से सात क्वेश्चन पूछा जाएगा। मिला जुला कर अगर दोनों को देखिएगा तो बिहार से आपका तीस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी हिस्ट्री तीस, बिहार तीस, करंट चालीस। अब बताइए टोटल कितना हो गया, यानी सौ नंबर वहां हो गया, और साइंस में आप मान के चलिए बीस नंबर, एक सौ बीस नंबर तो आपका यही चारों विषय में आ रहा। सिलेक्शन तो आपका हो चुका है। अब आपको ना पॉलिटी पढ़ना है, ना मैथ्स पढ़ना है, ना इकोनॉमी पढ़ना है।
सिलेक्शन तो आपका हो गया है, अब आपको कौन रोक रहा है। अब देखिए दूसरा सेक्शन में अगर आते हैं तो पॉलिटी का सेक्शन आता है, मैथ्स का आता है और इकोनॉमी का आता है। मैथ्स तो आपको भूल के भी नहीं कीजिए, मैथ्स का तो दिमाग से एकदम हटा ही दीजिए। मैथ्स मैथ्स में दस नंबर का पूछा जाता है, इसमें आंख बंद कीजिए, बेकार से बेकार भी होगी जिंदगी तब भी आपका पांच नंबर सही हो जाएगा। अगर अंदाज भी टिक मारिएगा तब भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए टिक जो है दबा के मारिए। अब यहां पे जो है आप साइड में अगर कोई बैठा हुआ हो जो मैथ्स का एक्सपर्ट हो, जो सबसे पहले मैथ्स ही बना रहा हो, तो उससे आप कॉपी भी कर सकते हैं। ऐसा भी है कि आसपास में देख के क्वेश्चन देख लीजिए, क्योंकि इस क्वेश्चन का सीरीज तो अलग रहता है, तो ऐसा भी आप कर सकते हैं और यहां से भी मैथ्स आसानी से सात आठ नंबर ले सकते हैं। आते हैं पॉलिटी की बात। पॉलिटी सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। पॉलिटी से इतना इंटरेस्टिंग तो आपको कोई दूसरा सब्जेक्ट मिलेगा ही नहीं। एक बार आप पढ़ लीजिए कहानी की तरह तो सब कुछ आपके दिमाग में जाके सेट हो जाता है। और पॉलिटी स्पेशली जो बिहार की राजनीति से पढ़िए तो मजा आ जाएगा। यहां से आपका दस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो क्या इसमें समय देने की जरूरत है? एग्जाम के एक महीना पहले पढ़ लीजिए इसको, पॉलिटी को। और सबसे बड़ी मजेदार बात है कि पॉलिटी को अगर करंट से जोड़ के पढ़ देते हैं तो आपका सार्थक हो जाएगा, जरूरत ही नहीं समय देने का। अब बचा इकोनॉमी। इकोनॉमी में सात से दस क्वेश्चन तक के आसपास पूछा जाता है। इसको भी अगर करंट से आप जोड़ देते हैं तो अगर बीस क्वेश्चन में पूछता है ना, तो कम से कम सत्रह से अठारह क्वेश्चन जो होगा कहीं ना कहीं करंट से जुड़ा हुआ मुद्दा होगा। और करंट आपको पढ़ना ही है, करंट आपको घोर के पीना ही है, तभी आपका सार्थक होगा, तभी आपका एक सौ दस नंबर आएगा। यकीन कीजिए, अभी आपको यकीन नहीं होगा क्योंकि अभी तक आपका प्रीलिम्स नहीं हुआ ना, इसलिए आपको मेरे ऊपर यकीन नहीं होगा। इसीलिए आप पूछिएगा आपने कभी पास किया? अरे पास किए तभी तो बता रहे हैं, ना पास करती तो क्यों हम बताते आपको? तनिक सोचिए ना, क्या दूसरा एरिया नहीं है क्या हिंदुस्तान में? बहुत सारे एरिया हैं जहां से आप आसानी से अर्न कर सकते हैं, लेकिन ये एरिया जो इंटरेस्टिंग है, जहां पे आसानी से आप सिलेक्शन ले सकते हैं, जहां पे हमें भी आपके साथ में जुड़ने में थोड़ा सा ज्यादा मजा आता है। एक तो कंडीशन ये होता। अब पढ़ने का स्टाइल कैसे होना चाहिए ये तो पता चल गया कि हमें किसी भी हालत में हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री पे ज्यादा ध्यान रखना है। करंट वाला सेक्शन में जो है नेशनल और इंटरनेशनल, इंटरनेशनल में थोड़ा सा पड़ोसी देश के साथ में कैसा संबंध है, क्या क्या हो रहा है, उसको थोड़ा सा ज्यादा देखना है। और और नेक्स्ट जो है उसमें आपको देखना होगा जल, जंगल, जमीन, एक पॉइंट ये होना चाहिए। पूर्वोत्तर भारत से क्या न्यूज आ रहा उसको ध्यान ध्यान से देना होगा। उसके बाद महिलाओं के लिए क्या है उसको ध्यान देना, योजनाएं क्या है उसको ध्यान देना है। और साथ साथ में स्वच्छता से रिलेटेड जो भी आई हो रही है डाटा उसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा और ज्यादा कुछ भी ध्यान नहीं रखना होगा। साइंस वाला सेक्शन में जो है, बायो वाला सेक्शन में जो मानव के शरीर में जिस तरीके से होता, बच्चा पहले कैसे पैदा होता इसको पकड़ना होगा। बच्चा जब पैदा हो जाता उसके बाद जो है उसको बहुत सारी बीमारियां शुरू हो जाती है, उस बीमारियां को पकड़ना होगा। उसके बाद कैसे वयस्क होता है उस वयस्क पे जाना होगा। उसके बाद से कैसे उसका डेवलपमेंट धीरे धीरे होना शुरू होता उस पे जाना। उसी तरीके से पेड़ पौधे पे जाना। बस इंसान और पेड़ पौधे पे ज्यादा फोकस रखना है। उसके साथ साथ में बीमारियों पे फोकस रखना, उसके साथ साथ में कौन से फ्रूट्स हैं, कौन से जो विटामिन है, किसमें कौन से विटामिन पाए जाते हैं, उन सब चीजों पे थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। बस इससे ज्यादा कुछ भी नहीं करना है। फिजिक्स में जो है वही लाइट वाला जो सेक्शन है उसको ध्यान रखना, न्यूटन्स लॉ को ध्यान रखना है।
इसके साथ साथ में जो है वर्क को ध्यान रखना है, कार्य ऊर्जा को ध्यान रखना, तो ये सब छोटी छोटी जो पार्ट्स हैं जहां पे हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, इस पार्ट्स को ध्यान रखना है। अब आते हैं बिहार जीके। बिहार जीके में आपका बिहार का संपूर्ण बिहार को एक बार थोड़ा सा देख लीजिए, तो उसमें क्या है, आपका बिहार की राजनीति कैसा है, बिहार का इतिहास कैसा है, बिहार का संस्कृति कैसा है, बिहार की अर्थव्यवस्था कैसा है, बिहार का ज्योग्राफिकल कैसा है परिवेश, उस चीज को थोड़ा सा एक बार बारीकी से देख लीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। एक बार मैप को पकड़ लीजिए, उसके बाद आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। उसके साथ साथ में बिहार करंट में मुश्किल से चार से पांच क्वेश्चन पूछा जाता है, इससे ज्यादा पूछा नहीं जाता। इसलिए बिहार करंट अगर आप छोड़ भी देते हैं तो जरूरी नहीं है, लेकिन पांच नंबर भी छोड़ना क्या, एक बार पढ़ लीजिए आपके दिमाग में चला जाएगा। अब इसको पढ़ा कैसे जाए, किस तरीके से अपना टाइम टेबल शेड्यूल को सेट किया जाए जिससे कि आसानी से सिलेक्शन लिया जा सकता है। इसके लिए सबसे पहले मॉर्निंग में आपको उठना बहुत जरूरी है। मैं हर बार बोल रहा हूं, अब भी बोल रहा हूं, दो साल तीन साल पटना, प्रयागराज, मुखर्जी नगर में आप व्यतीत कर चुके हैं ना, रिजल्ट नहीं आ रहा ना, प्रीलिम्स नहीं हो रहा ना, तनिक सोचे हैं कभी? हर बार वही रात और हर बार उसी तरीके से रिजल्ट भी अंधकार में चला जा रहा। क्या कभी सोचते नहीं है क्या कहां गलती हो रही है, किसकी खता है, उस खता को कैसे बदलिएगा? सबसे पहले सुबह जगने की कोशिश कीजिए। दस दिन पंद्रह दिन प्रॉब्लम होगी लेकिन सब कुछ सेट हो जाएगा। सुबह जगिए, सुबह एग्जैक्ट चार बजते बजते आपको जो है बेड पे मां सरस्वती की आराधना में लग जाना है। सब कुछ दिमाग से हटा के सीधा सुबह उठते ही करंट से दर्शन शुरू हो जाना चाहिए। दो घंटा दबा के एकदम पूरी आत्मा को निचोड़ के करंट पे ध्यान दीजिए। दो घंटा तक इस दुनिया में आप किसी से कुछ ना मिलिए, सिर्फ करंट से मिलिए और करंट आपसे मिले। छह बज गया, छह बजने के बाद थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट के लिए थोड़ा सा अगर मंथन करना मंथन कर लीजिए, थोड़ा सा ध्यान करना ध्यान कर लीजिए। उसके बाद दस मिनट के अंदर ही आपको जो है आधुनिक भारत में लग जाना है, एकदम आधुनिक भारत में लग जाना। पूरे तरीके से दिमाग को खाली करके आधुनिक भारत के लिए अलग से एक डाटा बना लीजिए दिमाग के अंदर, उसमें डाटा में फिट करना शुरू कीजिए, आधुनिक भारत को स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद खाना वाना खा लीजिए। उसके बाद ग्यारह बजे से साइंस को शुरू कर दीजिए। एकदम ध्यान रखिएगा, साइंस को शुरू कर दीजिए ग्यारह से, ग्यारह से दो, और जो भी स्लॉट होगा दो घंटे का होगा, क्योंकि एग्जाम में दो घंटा कंटिन्यू आपको बैठना होता है बिना बाथरूम के, क्योंकि एक एक सेकंड का वैल्यू होता है। दो घंटा जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, दो घंटा से पहले ब्रेक मत दीजिए। लोग अपने खातिर कर रहे हैं, आपके सक्सेस के लिए कुछ भी नहीं बताते हैं। बिलीव कीजिए, अगर आज बिलीव नहीं हुआ तो जिंदगी भर अंधकार में आपको रहना पड़ेगा। अपने खातिर लोग कर रहे हैं। अब भी वक्त है, मैं आपके साथ में हूं, थोड़ा सा यकीन कीजिए, थोड़ा सा बिलीव कीजिए मेरे ऊपर। जिस तरीके से आयोग दो घंटा तक आपको बैठा के एग्जाम लेता, उसी तरीके से दो घंटा बैठ के आपको पढ़ने का हैबिट अभी इसी वक्त से शुरू करना होगा।
तब जाके आपका रिजल्ट आएगा। अदरवाइज इस बार भी अगर रिजल्ट चला गया तो पापा घर में इंतजार कर रहे हैं, बेटा आप चले आओ घर, घर की भी खेती करनी है, बहुत हुआ मजाक प्रयाग प्रयागराज में लिए हुए, अब आओ घर। तो ध्यान रखना इसको भी, और किसी भी तरीके का टेंशन नहीं लेना है। बस ये करना है कि जो गलतियां हुई है ना उसको सुधार किया जाए, इसके लिए टेंशन लीजिए। क्या होगा रिजल्ट वो तो कृष्ण के हाथ में है, वाहेगुरु के हाथ में है, जीसस के हाथ में, अल्लाह के हाथ में है, उन्हीं के हाथ में सुपुर्द कर देते हैं। लेकिन मेहनत मेरे हाथ में है, मेरे बाजू में है, और ये मैं कर सकता हूं क्योंकि मेरे अंदर जो है सुनामी है। बस इसको निकालने वाला कोई हो जाए, और निकालने के लिए तो हम तो तैयार ही हैं, बस एक बार चलने के लिए तो तैयार हो जाइए आप। तो थोड़ा सा यहां पे ध्यान रखना है। दो हो गया, दो दो के बाद जो है यहां के बाद जो है लास्ट में जब आप घूमने के लिए जाते हैं शाम में चार से छह या पांच से सात, ऐसा तो होता होगा ना कि दोस्तों के साथ आप घूमने के लिए चले जाते हैं, जाते ही होंगे, जहां भी जाते होंगे, घूमना बंद कर दीजिए। अब जिंदगी अंतिम मोड़ पे आके खड़ी हो गई है, अब आपको हिसाब देना होगा, एक एक पल का देना होगा। और अगर आपने समय के साथ में जातीयता किया होंगे तो आपको आंसू के साथ हिसाब देना होगा, और अगर समय के साथ में वाकई में इंसाफ किए होंगे तो आपको मुस्कुरा के हिसाब देना होगा। अब आपके ऊपर है कि आपको रो के देना होगा हिसाब या मुस्कुरा के। अगर लग रहा कि नहीं रो के देना होगा सुजीत सर, तो अभी से लग जाइए, दोस्त यार परिवार सबको खत्म कर दीजिए। पांच से सात जो टाइमिंग है ना उसमें जी जान लगा के ना बिहार स्पेशल पढ़िए, लगा दीजिए जान, क्योंकि चारों को पढ़ना होगा आपको। ध्यान रखिएगा, एक पे मत कीजिएगा क्योंकि समय आपके पास में कम है। हिस्ट्री को सबसे पहले सुबह करंट को पढ़ लीजिएगा, करंट के बाद में हिस्ट्री को पढ़ लीजिएगा, हिस्ट्री के बाद में आपको सीधे साइंस में पढ़ना होगा ग्यारह से दो, उसके बाद लास्ट में पांच से सात जो है जी के पढ़ना होगा, और फिर लास्ट में जब बचेगा नौ से दस जो बचेगा टाइम एक घंटा, वो आपको लुसेंट ले लेना होगा। लुसेंट में जो आप हिस्ट्री में पढ़े उसी को लुसेंट में देख के एक बार जो है रिवीजन मार लेना। उसके बाद इस दुनिया में किसी की औकात नहीं है कि आपको बाहर का रास्ता दिखा दे। कोई भी काम मुश्किल नहीं है तब तक जब तक आप अपने दिमाग में मुश्किल को नहीं डाले हुए हैं। सच बता रहा हूं, प्रीलिम्स पास करना बच्चों का खेल है। एक बार ऐसे कीजिए, जिन लोगों का बार बार रिजल्ट आता है ना उनके साथ में यही काम करते हैं, बस वो बताते आपको नहीं है और आप बार बार आपको दूसरे तरीके से दूसरा रास्ता बता देते हैं जो कभी मंजिल की ओर जाता ही नहीं है और आप गिर जाते हैं। लेकिन आज अभी इस वक्त ये इनक्रेडिबल परिवार और सक्सेस परिवार आपके साथ होके, आपके कदम से कदम मिला के आपको मंजिल तक ले जाने के लिए पूरे तरीके से आपके पीछे खड़ा है। बस एक बार उठ के चलने की कोशिश तो कीजिए, हम आपके साथ हैं। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो हमें जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए वो हमें बताइएगा, और हो सके तो आप मुझे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि जैसे आपकी जिंदगी बेहतरीन हो गई, पॉजिटिविटी के साथ में आपको लगा इस बार तो एकदम फाड़ देना है, तो शायद आपके बदौलत किसी और को जब वीडियो जाएगा तो उसे भी लगेगा इस बार कुछ करना है तो करना है, इसी पल इसी लम्हे में कुछ करके दिखा देना है। Thank you, नमस्कार।